अस्सलाम वालेकुम, hi everyone, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ दलीम की रेसिपी, जिसको खिचड़ा भी बोलते हैं। और ये बहुत ही टेस्टी बना है और बहुत रेशेदार भी बना है। तो चलिए इसके लिए देखते हैं क्या चाहिए। तो यहाँ पे हमने ली है मसूर दाल 100 ग्राम, मूंग दाल 100 ग्राम, चना दाल 100 ग्राम और उड़द दाल 100 ग्राम। इन सबको हमने एक घंटे के लिए भिगो दिया था पानी में और फिर हम हम इसको बॉईल करेंगे। इसके अलावा हमें चाहिए 200 ग्राम दलिया और 50 ग्राम चावल। तो ये जो चावल है ये रेगुलर यूज़ वाले ही चावल हैं और इनको भी हम अच्छे से वॉश करके गला लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले दलिया और चावल लिए हैं और इसमें पानी डाल दिया है। इसको मैं कुकर में सीटी लगा लूँगी और नमक और हल्दी डाल दी है मैंने। और दूसरे कुकर में हम सभी दालों को डाल देंगे और ये मैंने इसमें हरी मिर्चें, नमक और हल्दी डाल दी है। तो ये हरी मिर्चें ज़्यादा तेज़ वाली नहीं है, इसीलिए मैंने ज़्यादा क्वांटिटी में डाली है। और इसमें एक बॉयल आ जाएगा तो फिर हम इसको सीटी लगा के बिल्कुल अच्छी तरह से गलाएंगे। और ये सभी खड़े गरम मसाले हैं, तो इन सभी मसालों का हमें अच्छे से पाउडर बना लेना है। तो बिल्कुल फ्रेश गरम मसाला हम पीसेंगे तो इससे बहुत अच्छा जो है वो अरोमा आएगा। और यहाँ पे हम मटन बनाने की तैयारी कर रहे हैं। तो हमने ऑयल गरम किया, उसमें गरम मसाले डाले और अब हम ये पाँच से छः प्याज हमने ये कट किए थे, ये अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो प्याज को हमें बिल्कुल अच्छे से गोल्डन ब्राउन कर लेना है। और इस पॉइंट पर हम यहाँ पे मटन ऐड कर देंगे। तो मटन यहाँ पे हमने डेढ़ किलो लिया है और इस मटन को हमें अच्छे से भूनना है। और अब हम ये पाउडर्ड मसाले डाल रहे हैं, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, और ये मैंने लाल मिर्च ऐड कर दी है टू टीस्पून और धनिया पाउडर टू टेबलस्पून। इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। और अब इस पॉइंट पर हम डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो ये अराउंड थ्री टेबलस्पून हमने लिया है और इसको भी अच्छे से भून लेंगे हम। और ये दही मैंने ऐड कर दिया है, ये अराउंड फोर टेबलस्पून दही है। और इन सब चीज़ों को हमें अच्छी तरह से मिक्स करके इसको अच्छी तरह मीडियम फ्लेम पर 10 से 15 मिनट तक भूनना है ताकि इसके अंदर सभी फ्लेवर्स अच्छे से आ जाएं। और ये मैंने कुछ हरी मिर्चें ऐड कर दी हैं, पाँच से छः हरी मिर्च ऐड की हैं। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और ये देखिए मटन ने अपना मॉइस्चर जो है वो रिलीज़ करना स्टार्ट कर दिया है। तो अभी मैं इसमें एक कप पानी और मैंने ऐड किया है और इसको अच्छे से गलने के लिए रख देंगे। तो अराउंड पंद्रह से बीस मिनट हमने मटन को गलाया है मीडियम फ्लेम पर। और ये इस पॉइंट पर हमें मटन को चेक कर लेना है। अब पंद्रह से बीस मिनट बाद हमने प्रेशर इसका रिलीज़ कर दिया और मटन भी चेक कर लिया तो ये भी गल चुका है।
और ये जो हमने दलिया और चावल गलाए थे ये भी अच्छी तरह से गल गए हैं, तो इनको भी हम थोड़ा अच्छे से और बीटर से चला लेंगे। और ये दालें देखिए कितनी अच्छी गल गई, तो इसको भी मैं बीटर से थोड़ा और चला लूँगी ताकि ये और अच्छे से मिक्स हो जाए। आप चाहें तो इस पॉइंट पर हैंड ब्लेंडर यूज़ कर। तो अब सभी चीज़ों को मिक्स करने की बारी है। तो हमने एक बड़े भगोने में मटन का जो हमने सालन तैयार किया था वो डाला, उसके ऊपर जो हमने दलिया और चावल गलाए थे वो डाला, और फिर उसके बाद जो हमने दालें गलाई थी वो हमने यहाँ पे डाल दी हैं। और इसको अब अच्छी तरह से मिक्स करना है। तो अभी हमने फ्लेम को हाई कर दिया है और इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। इसको हाई फ्लेम पर पकने देंगे और बीच-बीच में इसमें चम्मच चलाते रहिए ताकि कोई लम्स ना बने। और ये पूरा हमने मिक्सचर इसमें ऐड कर दिया है और बहुत केयरफुली हमें इसको ऐड करना है। और अब इन सभी मिक्सचर को हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि ये अच्छे से पक जाए। ये देखिए इसमें अच्छे से बॉयल आ जाने देंगे और ये हमारा जो दलीम है वो तैयार हो गया। और ये इस तरह से बनाने से बहुत रेशेदार बना है। और इसको, इसके साथ हम है ना फ्राइड अनियंस यूज़ करेंगे, तो वो भी हमने फ्राई करके रख ली हैं। और ये देखिए कितना रेशेदार है ये। तो बस इसमें अभी हमें बॉयल आने तक इसको चलाना है ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए, अच्छे से कुक हो जाए। और इसकी कंसिस्टेंसी कैसी रखनी है ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपको थोड़ी पतली कंसिस्टेंसी चाहिए तो आप इसमें और इसमें बॉइलिंग वाटर ऐड कर सकते हैं, और अगर थोड़ी आपको थिक कंसिस्टेंसी चाहिए तो आप फिर पानी कम ऐड करेंगे इसमें। तो अब ये देखिए पकना स्टार्ट होने लगा ये। तो ये बिल्कुल इस तरह से हम इसको पाँच दस मिनट और पकाएंगे और फिर हम इसको डिश आउट कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा दलीम बिल्कुल तैयार हो चुका है। और इसके ऊपर हमने जो मटन की तरी अलग करके रख ली थी वो डाल दी है, कुछ काजू इसके ऊपर गार्निश कर दिए हैं, फ्राइड अनियंस और कोरिएंडर लीव्स। और इसके अलावा हमने फ्राइड अनियंस और चाट मसाला, नमक, नींबू और कोतमीर पुदीना रख दिया है, सर्व कर सर्व कर दिया है ताकि इसके साथ ये इंजॉय कर सकें। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ and please subscribe to my channel for more recipes. Bye.